हेलो दोस्तों, आज एक मेरे पास सैमसंग का फ़ोन है J7 Prime। इसका हम मॉडल नंबर देख सकते हो तो बहुत अच्छी बात ये देखिए।
To enable accessibility mode, continue holding the screen with two fingers until you hear a beep.
तो इसमें प्रॉब्लम है कि इसमें एफआरपी लगा हुआ है, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, तो हमें इसका एफआरपी मालूम नहीं है, तो हम इसका एफआरपी आज रीसेट करेंगे। तो इस ये पहले फ़ोन होते थे, इसमें टॉक बैक कम ओपन करते थे तो उससे हम इसका एफआरपी निकाल देते थे, लेकिन ये हमें नया अपडेट है सिक्योरिटी का, तो ये उस वो जो टॉक बैक वाला है वो ऑप्शन इस पर काम नहीं करेगा। तो आज हम इसे नए तरीके से इसका एफआरपी निकालेंगे। अगर आपके पास इस तरीके इस तरह के मॉडल अगर नए आपके पास आते हैं तो नए अपडेट के, तो आप उसका एफआरपी कैसे निकाल सकते हो, आप देखिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप कुछ इस चैनल से सीख पाएँ। तो आपको क्या करना है, एक सिम ले लेनी है और उसमें आपने पासवर्ड लगाना है। कोई भी आपके पास अगर बंद सिम हो, कोई भी हो, उसमें आपने पिन लगा देना है। और पिन लगाने के बाद आपको क्या करना है, सिम इसके अंदर जैसे हम इंसर्ट करते हैं, ये देखिए, तो ये पिन मांगेगा। तो आपने क्या करना है, जैसे हम इसे रिमूव करेंगे तो आपने स्क्रीन को लॉक करना है। जैसे आप इस सिम को रिमूव करेंगे तो इसे लॉक करना है। देखिए मैं लॉक करता हूँ, उसके बाद आपने लॉक खोलना है। नहीं, ये कोई आपको एक दो बार करना पड़ेगा, ये एक ही बार में नहीं होता है, तो आपको फिर दोबारा ट्राई करना है। ये देखिए आपके पास इस तरह का स्क्रीन आना चाहिए। तो आपने क्या करना है, इसे ओके देना है यहाँ से, और आपको नीचे की तरफ करना है। तो ये जो नोटिफिकेशन सेटिंग है यहाँ पे आपको ने क्लिक करना है। उसके बाद आपको ऑल ऐप के सबसे नीचे जाना है और यूट्यूब पर आपने क्लिक करना है। उसके बाद आपको इन ऐप नोटिफिकेशन में सेटिंग में क्लिक करना है और आपको हिस्ट्री एंड प्राइवेसी में क्लिक करना है। उसके बाद आपको ये यूट्यूब जो ट्रिम सर्विस है यहाँ पे आपने क्लिक करना है। स्टार्ट रिमांड माई लेटर में क्लिक कर देना है आपने, अपने होम में क्लिक करना है। आपको यहाँ पे लिखना है W W Google dot com. तो यहाँ पे आपको कर, लिखना है F R P bypass A P K S H R I T E L E C O M Shri telecom आपने सर्च करना है और जो ऊपर ही वेबसाइट आएगी आपने इसे यहाँ पे क्लिक करना है। तो जो ये हैंडसेट है ये ओरियर में काम करता है। तो आपको क्या करना है, ये जो इसमें Google account Oreo eight eight point zero और एट पॉइंट वन है, इसे आपने क्लिक करना है और इसे आपने इंस्टॉल कर लेना है। देखिए स्टार्टिंग हो चुका है। आपने ओपन सेटिंग बैक और इसे इंस्टॉल कर लेना है आपने और डन। उसके बाद फिर आपको बैक आना है और जो F R P bypass one point zero A P K है ये आपने क्लिक करना है और इसे आपने ओपन करना है, डाउनलोड करना है। ये देखिए, और ओपन का फाइल करना है और आपने यहाँ पे इंस्टॉल कर देना है और इसे आपने ओपन करना है। उसके बाद आपको ये जो ऊपर तीन डॉट दिख रहे हैं यहाँ पे आपने क्लिक करना है और ब्राउज साइन इन में आपने क्लिक करना है, ओके कर देना है। और आपके पास जो ईमेल होगी एक्स्ट्रा, या आपने एक्स्ट्रा बनाई होगी या खुद की जो इसमें इसमें जो ईमेल ऐड है उसके अलावा जो आपके पास ईमेल होगा एक्स्ट्रा वो आपने यहाँ पे ऐड करना है। तो मैं एक बार कर देता हूँ।
तो मैं इसका पासवर्ड आपको दिखा देता हूँ करके। ये देखिए, मैंने पासवर्ड इसमें ऐड कर दिया है। अब आपको साइन इन करना है। ये देखिए, इसमें जो हमने आईडी अभी इसमें सेव डाली थी वो इसमें सेव हो चुकी है। अब आपको क्या करना है, इस फ़ोन को रिस्टार्ट कर देना है आपने। अब आपको इस सिम की कोई ज़रूरत है नहीं, आप इस सिम को निकाल के रख सकते हो। तो इस तरह के आपके पास जितने भी मॉडल है सैमसंग के J seven, J six, J five, जिसमें नए सिक्योरिटी अपडेट है, उनका आप इस तरह एफ आर पी निकाल सकते हो आसानी से। ये देखिए, यहाँ पे ये अकाउंट एडेड का आपको ऑप्शन है, इसमें जो जो हमने ईमेल आईडी ऐड की थी वो इसमें ऐड हो चुकी है। तो आप इसे अब नेक्स्ट करेंगे तो ये आपका फ़ोन हंड्रेड परसेंट ऑन हो जाएगा। तो मैं यहाँ से आपको स्पीड प्ले कर देता हूँ। ये देखिए, हमारा फ़ोन हंड्रेड परसेंट ऑन हो चुका है। तो आप इस तरह जितने भी नए सिक्योरिटी अपडेट है उनके सभी के आप इस तरह एफ आर पी निकाल सकते हैं। तो उसके बाद अगर आपको ये सारा प्रोसेस करने के बाद आपको अपने फ़ोन को रीस्टार्ट कर देना है, एक बार रीसेट कर देना है, फुल रीसेट। तो आपको यहाँ से जाकर फुल रीसेट करना है ताकि जो आपने इसमें आईडी ऐड की है वो आपका डिलीट हो जाए और आपका फ़ोन फिर से दोबारा नए सेटअप पे आ जाए। तो आप इस इसे ज़रूर कर लीजिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए। और अगर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप इस चैनल से कुछ सीख पाए। Thank you.